नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल GYAN GURU ACADEMY में। और बच्चों, आज का क्लास काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि चैप्टर नंबर नाइन का ये तीसरा वीडियो है बच्चों। और चैप्टर वाइज जो हम रिवीजन कर रहे हैं शिक्षा शास्त्र का बच्चों, काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है आज के वीडियो, क्योंकि इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं छः नंबर के जो क्वेश्चन डायरेक्ट पूछे जाते हैं आपके बोर्ड एग्जाम में, उन प्रश्नों को कवर करने वाले हैं बच्चों। तो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है वीडियो और आपका हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन भी बाहर नहीं जाएगा। यदि आपने हमारी वो पुरानी वीडियोज देख रखी है जो हमने चैप्टर वाइज आप लोग को पढ़ाया था बच्चों किताब से, तो आप एक भी वीडियो को मिस मत करना, ठीक है। चलो शुरू करते हैं लघु उत्तरीय प्रश्नों का। पहला प्रश्न, नारी सशक्तिकरण के लिए शिक्षा आवश्यक है, इस कथन के संदर्भ में अपने विचार व्यक्त कीजिए। ठीक है बच्चा, देखते हैं देखते हैं बच्चों। देखिए, विभिन्न कारणों से हमारे देश और समाज में कुछ वर्षों से, कुछ शताब्दियों से महिलाओं की सामाजिक एवं आर्थिक स्थिति नितांत दयनीय थी। नारी को अबला समझा जाता था तथा उसे अनेक अधिकारों से प्रायः वंचित रखा जाता था। वर्तमान युग में जनमानस की सोच में परिवर्तन हुआ। आधुनिक वैज्ञानिक एवं आधुनिक औद्योगिक युग में यह अनुभव किया गया कि समाज एवं राष्ट्र की प्रगति एवं समृद्धि के लिए अनिवार्य है महिलाएं भी जीवन के समस्त क्षेत्रों में सक्रिय होकर अपना पूर्ण योगदान दें। इस स्थिति में नारी सशक्तिकरण की अवधारणा प्रस्तुत की गई। इस अवधारणा का उद्देश्य अबला नारी को सबला बनाना है। नारी सशक्तिकरण के लिए विभिन्न विभिन्न उपाय भी किए जा रहे हैं। इन उपायों में सर्वाधिक आवश्यक एवं उपयोगी उपाय है महिला या बालिका शिक्षा का अधिक से अधिक प्रचार एवं प्रसार करना। यदि महिलाएं शिक्षित हो जाएंगी तो वे अपने अधिकारों के प्रति जागरूक हो जागरूक हो जाएंगी तथा उनके लिए संघर्ष करने की क्षमता अर्जित कर लेंगी। ठीक है बच्चों, प्रश्न संख्या दो है, बालिकाओं के बचाव व उनकी शिक्षा की वर्तमान आवश्यकता पर प्रकाश डालिए। देखो बेटा, भारतीय समाज में वर्तमान में लिंग पूर्वाग्रह देखने को मिलता है। इसमें बालिकाओं के प्रति विशेष रूप से नकारात्मक अवधारणा बनी हुई है। उन्हें केवल परेशानी का कारण माना जाता है। अतः लिंग परीक्षण तथा एक पक्षीय भ्रूण हत्या देखने को मिलती है। बालिकाओं के बचाव के द्वारा ही समाज में असंतुलित लिंग अनुपात को संतुलित किया जा सकता है। असंतुलित लिंगानुपात संपूर्ण मानव अस्तित्व के लिए हानिकारक है। असंतुलित लिंगानुपात अनेक प्रकार की समस्याएं उत्पन्न करता है। बालिकाओं को बचाकर उन्हें कुशल मानव संसाधन के रूप में तैयार किया जा सकता है। इससे किसी समाज या देश का ही कल्याण नहीं होगा, बल्कि संपूर्ण विश्व तथा विश्व तथा मानवता के लिए भी हितकर होगा। बालिकाओं की शिक्षा की व्यवस्था कर बालिकाओं को ज्ञान संवर्ध बनाया जा सकता है। इससे मानव संसाधन का विकास होगा। जो मानव संसाधन है बच्चों, इसका इसमें डेवलपमेंट होगा, विकास होगा। शिक्षा की व्यवस्था का लिंग संबंधी पूर्वाग्रह से दूर किया जा सकता है बच्चों। समाज में समानता लाने में शिक्षा का सबसे प्रभावी उपाय है। केंद्र सरकार तथा राज्य सरकार द्वारा महिला या बालिका शिक्षा की दशा में सुधार के लिए निरंतर प्रयास किया जा रहा है। वर्तमान समय में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान सबसे सशक्त अभियान है बच्चों। क्या है बच्चों? सबसे सशक्त अभियान है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, जो कि काफी महत्वपूर्ण होने वाला है आप लोग के लिए बच्चों। ये प्रश्न जो है काफी महत्वपूर्ण होने वाला है। प्रश्न क्या है बच्चों, इन्हें समझ लेते हैं। प्रश्न यह है कि सामाजिक शिक्षा से आप क्या समझते हैं, इसके संसाधनों का वर्णन कीजिए। देखिए बेटा, प्रौढ़ स्त्री पुरुष को साक्षरता तथा जीवनोपयोगी ज्ञान प्रदान करने की व्यवस्था को सामाजिक शिक्षा कहा जाता है। वास्तव में सामाजिक शिक्षा प्रौढ़ शिक्षा का ही अधिक विकसित तथा विस्तृत रूप है। सामाजिक जीवन में जीवन के सामाजिक पक्ष को समुचित महत्व दिया जाता है। सामाजिक शिक्षा के माध्यम से व्यक्तियों में नागरिकता की चेतना का निर्माण तथा सामाजिक सुदृढ़ता का विकास किया जाता है। सामाजिक शिक्षा के प्रमुख संसाधन हैं सामाजिक शिक्षा या प्रौढ़ शिक्षा केंद्र, रात्रि पाठशालाएं, व्याख्यान, समाचार पत्र, आकाशवाणी, दूरदर्शन, चलचित्र तथा प्रदर्शनियाँ। ठीक है बच्चों, प्रश्न संख्या चार है, भारत में सामाजिक शिक्षा के उद्देश्य और लक्ष्य क्या हैं अथवा सामाजिक शिक्षा के उद्देश्य और लक्ष्य का वर्णन कीजिए। देखिए बेटा, भारत की प्रगति के लिए देश में सामाजिक शिक्षा का विकास किया जाना अत्यंत आवश्यक है। इसके प्रमुख उद्देश्य निम्नलिखित हैं। पहला है बच्चों, नागरिकों का बौद्धिक विकास। भारत में प्रौढ़ शिक्षा के माध्यम से नागरिकों का मानसिक एवं बौद्धिक विकास किया जाना आवश्यक है, क्योंकि देश की प्रगति में उच्च मानसिक एवं बौद्धिक स्तर वाले लोगों का होना अत्यंत आवश्यक है। दूसरा है बच्चों, सामाजिक भावना। भारत एक विविधतापूर्ण देश है जहाँ विभिन्न धर्मों, पंथों पंथों को मानने वाले लोग निवास करते हैं। अतः समाज शिक्षा जो प्रौढ़ शिक्षा है, इसके जरिए लोगों को लोगों में सामाजिक भावना का विकास किया जाना चाहिए। तीसरा पॉइंट है बच्चों, स्वस्थ जीवन का ज्ञान। नागरिकों का स्वस्थ रहना आवश्यक है ताकि वे देश निर्माण में अपना पूर्ण सहयोग प्रदान कर सकें। इसलिए नागरिकों को स्वस्थ जीवन शैली अपनाने के लिए प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए। आध्यात्मिक विकास, सामाजिक शिक्षा मुख्य उद्देश्य देश के नागरिकों में सत्य, अहिंसा, प्रेम, सदाचार की भावनाओं को जागृत किया जाना चाहिए, जिससे भारत में सामाजिक समस्याएं उत्पन्न न हो। ठीक है बच्चों, अगला है बच्चों पांचवा पॉइंट है व्यवसायिक शिक्षा द्वारा आर्थिक समृद्धि।
सामाजिक शिक्षा के माध्यम से लोगों को व्यवसाय करने के लिए कुशल बनाना चाहिए, जिससे नागरिक अपना जीविकोपार्जन कर सके। नागरिकता की शिक्षा, देखिए अच्छे नागरिक देश के कल्याण में सहायक होते हैं। सामाजिक शिक्षा नागरिकों को उनके अधिकार एवं कर्तव्यों का ज्ञान कराती है, जो लोकतंत्र को सुदृढ़ और अस्थायी बनाने में सहायक होती है। सांस्कृतिक ज्ञान को समझेंगे बच्चे। प्रौढ़ शिक्षा के द्वारा नागरिकों को उनकी प्राचीन सभ्यता एवं संस्कृति से अवगत कराना चाहिए, ताकि लोगों में उनके सांस्कृतिक गौरव के प्रेम एवं आदर की भावना का विकास हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, भारत में सामाजिक शिक्षा के महत्व पर प्रकाश डालिए। देखिए, भारत में आज भी निरक्षरों की संख्या अत्यधिक है, अतः निरक्षर प्रौढ़ स्त्री पुरुषों को साक्षर बनाने के लिए सामाजिक शिक्षा अत्यंत आवश्यक तथा महत्वपूर्ण है। भारत में अनेक प्रकार के अंधविश्वास, कुरीतियाँ, कुप्रभाव तथा विभिन्न सामाजिक समस्याएं विद्यमान हैं, जिनका निराकरण सामाजिक शिक्षा जो प्रौढ़ शिक्षा इसके माध्यम से किया जा सकता है। सामाजिक शिक्षा का अत्यधिक प्रचार प्रसार किया जाना चाहिए। ठीक है बच्चों, वर्तमान वैज्ञानिक एवं तकनीकी युग में प्रौढ़ व्यक्तियों को व्यावसायिक, औद्योगिक एवं कृषि के क्षेत्र में सामाजिक शिक्षा आवश्यक है। देश में बाल शिक्षा के जरिए भी सामाजिक शिक्षा आवश्यक है। प्रौढ़ शिक्षा के माध्यम से बच्चों के माता-पिता जागरूक होकर अपने बच्चों की शिक्षा का उचित प्रबंध करते हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है आप लोग का क्वेश्चन, राष्ट्रीय प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम की मुख्य विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के माध्यम से सरकार ने स्पष्ट किया कि प्रौढ़ शिक्षा एवं सामाजिक शिक्षा के निम्न कार्यक्रम निर्धारित किए गए हैं। पहला है बच्चों, सतत विकास, सतत शिक्षा की व्यवस्था उच्च शिक्षण संस्थाओं के माध्यम से भी की जाएगी। दूसरा है, देश के सभी ग्रामीण क्षेत्रों में सतत शिक्षा केंद्र स्थापित किए जाएंगे। ठीक है बच्चों, क्लियर है। चलिए यहाँ देखते हैं बच्चों, श्रमिकों की शिक्षा व्यवस्था श्रमिक संगठनों, नियोजकों तथा संबंधित सरकारी एजेंसियों के माध्यम से की जाएगी। पुस्तकों के लेखन तथा प्रकाशन को प्रेरित किया जाएगा। रेडियो, दूरदर्शन तथा फिल्मों को जन शिक्षण तथा समूह शिक्षण के रूप में उपयोग में लाया जाएगा। शिक्षार्थियों के समूहों तथा संगठनों का सृजन किया जाएगा। ठीक है बच्चों, तो आपने देखा लघु तरीके जितने भी क्वेश्चन इस चैप्टर से बन सकते थे सभी को कवर कराया। किसी भी बच्चे का कोई भी दिक्कत हो, कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला हुआ है बेटा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलिए। तो चलिए आज के क्लास में इतना ही। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपनों के प्यार के साथ, हल्की से मुस्कान के साथ कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, खुदा हाफिज।